इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा राजस्थान संगणक भर्ती परीक्षा 2024 के लिए Sanganak exam के लिए अधीनस्थ बोर्ड द्वारा लास्ट के 10 सालों में पूछे गए राजस्थान जीके के क्वेश्चन, जो कि अलग-अलग कंपटीशन एग्जाम में पूछे गए, जिसमें आपके टोटल 5000 प्लस क्वेश्चन की चर्चा की जाएगी। आज क्लास 5 की चर्चा कर रहा हूं। अगर क्लास अगर अभी तक आपने 1 से लेकर 4 तक क्लास नहीं देखी है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। डेली एक क्लास आपको इस यूट्यूब चैनल पर मॉर्निंग में 10:30 बजे देखने को मिलती है, इसलिए वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। और आज के वीडियो में मैं आपसे चर्चा करूंगा जूनियर इंस्ट्रक्टर एग्जाम 10/9/2022 को आयोजित हुआ था, उसमें पूछे गए राजस्थान जीके के क्वेश्चन की चर्चा करूंगा। डेली आपको वीडियो में बता दिया जाता है कि कौन से पेपर की चर्चा की जाती है। चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और कोई भी अपडेट जानने के लिए अगर अभी तक आपने हमारा Telegram Group ज्वाइन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और इसके अलावा 2023 की करंट अफेयर Topic Wise अगर अभी तक आपने प्लेलिस्ट नहीं देखी है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, आप जाके देख सकते हो। बाकी एक क्लास आपके लिए मैराथन भी लेके आऊँगा जिसमें आपको करंट अफेयर कवर करवा दूंगा, जिसमें आपके करंट अफेयर होगी अगस्त से लेकर जनवरी 2024 तक की। अब बात करता हूँ जूनियर इंस्ट्रक्टर एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन जो कि राजस्थान जीके के थे। Question number first, palace on wheels train किस जगह नहीं जाती है? आपके पास ऑप्शन है सवाई माधोपुर, चित्तौड़गढ़, जैसलमेर, धौलपुर। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा पैलेस ऑन व्हील्स ट्रेन है ये आपके धौलपुर जिले में नहीं जाती है। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाड़ी रानी की बावड़ी या हादी नहीं होगा, हाड़ी रानी की बावड़ी कहाँ पे स्थित है? आपके पास ऑप्शन है नाडोल, टोडा रायसिन, आभानेरी, नीमराना। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा हाड़ी रानी की बावड़ी है ये टोडा रायसिन स्थित है। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में एशिया का सबसे बड़ा सीमेंट कारखाना कहाँ स्थापित किया गया था? जयपुर, सवाई माधोपुर, जोधपुर, बीकानेर। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में एशिया का सबसे बड़ा सीमेंट कारखाना सवाई माधोपुर में स्थापित किया गया था। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के जिस शहर को सीवी रमन ने आइलैंड ऑफ ग्लोरी नाम दिया है वो कौन सा है? अजमेर, उदयपुर, जयपुर, जोधपुर। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान के जिस शहर को सीवी रमन ने आइलैंड ऑफ ग्लोरी नाम दिया है वो आपका जयपुर शहर है। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सहरिया जनजाति के कुंभ के नाम से प्रसिद्ध मेला कौन सा है? सीताबाड़ी का मेला, नागौर का मेला, डोल मेला या बेणेश्वर मेला। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा सहरिया जनजाति के कुंभ के नाम से जो प्रसिद्ध मेला है वो आपका है सीताबाड़ी का मेला। ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में आदिवासी महिलाओं में कटकी परिधान कौन पहनता है? विवाहित महिला, अविवाहित महिला, विधवा महिला, इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान में आदिवासी महिलाओं में कटकी परिधान है वो अविवाहित महिलाएं पहनती हैं। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? एक साइड आपको सिक्के दे रखे हैं और दूसरे साइड वो सिक्के प्रचलन का क्षेत्र दे रखा है, आपको बताना कौन सा सुमेलित नहीं है। स्वरूप शाही मेवाड़, मदन शाही बीकानेर, विजय शाही जोधपुर, झाड़ शाही जयपुर। तो इसमें आपका देखा जाए तो मदन शाही बीकानेर है, ये आपका सुमेलित नहीं है, बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी स्वरूप शाही मेवाड़ सही है, विजय शाही जोधपुर सही है, झाड़ शाही जयपुर सही है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि संगणक भर्ती परीक्षा के लिए डेली आपको ये क्लास मॉर्निंग में साढ़े दस बजे इसी यूट्यूब चैनल पर देखने को मिलती है, इसलिए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खगोल विज्ञान के बारे में जिज मोहम्मद शाही पुस्तक किसने लिखी थी? जोधपुर के शासक जसवंत सिंह, आमेर के शासक भारमल, जयपुर के सवाई जयसिंह, उदयपुर के महाराणा उदय सिंह। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा जिज मोहम्मद शाही पुस्तक है खगोल विज्ञान के बारे में लिखी थी किसने? जयपुर के सवाई जयसिंह ने लिखी थी। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस स्वतंत्रता सेनानी का नाम बताइए जिसने पंछीड़ा नामक लोकप्रिय गीत की रचना की है। विजय सिंह पथिक, हीरालाल शास्त्री, माणिक्यलाल वर्मा, जय नारायण व्यास। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा पंछीड़ा नामक लोकप्रिय गीत की रचना माणिक्यलाल वर्मा ने की थी। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जयपुर में रामप्रकाश थिएटर की स्थापना किसने की थी? महाराजा राम सिंह द्वितीय, सवाई जय सिंह, महाराजा मान सिंह, महाराजा प्रताप सिंह। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा जयपुर में रामप्रकाश थिएटर की स्थापना आपके की थी महाराजा राम सिंह द्वितीय ने। ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लप्पा लप्पी किरण और गोखरू क्या है? राजस्थानी फिल्म सासूमा में किरदार, गोटा की विभिन्न किस्में, शेरवानी के नाम, अधिक उपज देने वाले कीट। तो लप्पा लप्पी किरण और गोखरू हैं, ये आपके गोटा की विभिन्न किस्में हैं। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुर्कियाँ पहनी जाती हैं गले में, नथुने पर, कानों में, कलाई में। तो मुर्कियाँ आपके पहनी जाती हैं कानों में। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में सुमिलित करना, एक साइड समाचार पत्र है और दूसरे साइड प्रकाशन का स्थान है, आपको सुमिलित करके करेक्ट आंसर बताना है। तो सबसे पहले दे रखा है प्रजा सेवक, प्रजा सेवक का प्रकाशन का स्थान है आपके जोधपुर। अब पहले का तीसरा, पहले का तीसरा जब आप ऑप्शन में देखोगे तो आपको एक ही ऑप्शन दिखाई देगा, वो है बी। तो करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा। बाकी के ऑप्शन देखने की भी जरूरत नहीं है। इस तरह आप एग्जाम में अपना समय भी बचा सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके फिर से सुमिलित करना है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड को सुमिलित करके करेक्ट आंसर आपको सेलेक्ट करना है। तो सबसे पहले दे रखा है जहर पीर। जहर पीर से किस देवता को जाना जाता है? गोगा जी को। तो पहले का आपका तीसरा हो जाएगा। फिर आपका दे रखा है शिव का अवतार। शिव का अवतार किन किन देवता को कहा जाता है? तेजा जी को। उसके बाद आपका दे रखा है लक्ष्मण का अवतार फड़ चित्रकला में। तो लक्ष्मण का अवतार फड़ चित्रकला में कहा जाता है बाबू जी को। रामसा पीर कहा जाता है रामदेव जी को। अब चौथे का पहला आप ऑप्शन में जब देखोगे तो आपको एक ही ऑप्शन देखने को मिलेगा, वो है सी। तो सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस बार आपको बता दिया जाता है ओ एम आर सीट में एग्जाम में पाँच ऑप्शन होंगे, यानी कि आपके क्वेश्चन नंबर के दस परसेंट से अधिक अगर आपने खाली छोड़े तो आपका रिजल्ट रोक दिया जाएगा। कितने परसेंट से? दस परसेंट से। जैसे जैसे कि आपके क्वेश्चन पेपर में सौ क्वेश्चन है तो दस से ज़्यादा अगर आपने खाली छोड़ दिए तो आपका रिजल्ट रोक दिया जाएगा, और दस से कम खाली छोड़े तो उसके जितने खाली छोड़े उसके अकॉर्डिंग आपके नेगेटिव मार्किंग के तौर पर नंबर काट लिए जाएंगे। यानी कि अगर आपको आंसर नहीं आ रहा है तो आप पांचों ऑप्शन भरिए, इससे ना तो आपके नंबर काटे जाएंगे और न ही आपका रिजल्ट रोका जाएगा। इसलिए आपको बता देता हूँ फिर से बार बार कि इस बार आपको पाँच ऑप्शन देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाड़ौती सेवा संघ के संस्थापक कौन है? पंडित नैनूराम शर्मा, विजय सिंह पथिक, जयनारायण व्यास, अर्जुन लाल सेठी। तो हाड़ौती सेवा संघ के संस्थापक कौन है? राइट आंसर हो जाएगा पंडित नैनूराम शर्मा, ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, रजब वाणी पुस्तक किस ग्रंथ या संप्रदाय से संबंधित है? दादू, विश्नोई, रामसनेही, निम्बार्क। तो रजब वाणी पुस्तक किस ग्रंथ या संप्रदाय से संबंधित है? राइट आंसर हो जाएगा दादूपंथ से, ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वामी दयानंद सरस्वती पहली बार अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में कहाँ से राजकीय अतिथि के रूप में राजस्थान आए थे? जयपुर, जैसलमेर, उदयपुर, करौली। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा स्वामी दयानंद सरस्वती पहली बार अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में करौली से राजकीय अतिथि के रूप में राजस्थान आए थे। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? आपके पास ऑप्शन है डूंगजी जवाहरजी सिरोही, मेहराब खान कोटा, लाला जयदयाल कोटा, ठाकुर कुशाल सिंह जोधपुर। तो इसमें आपका जो सही नहीं है वो है ए डूंगजी जवाहरजी सिरोही, ये आपका सही नहीं है, ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जयपुर का स्थापना वर्ष है सत्रह सौ सत्ताईस, सत्रह सौ तेईस, सत्रह सौ दो, सत्रह सौ पचास। तो जयपुर का जो स्थापना वर्ष है वो आपके है सत्रह सौ सत्ताईस, ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कनक सागर एक है रामसर स्थल, कृष्ण मृग अभ्यारण्य, बाघ अभ्यारण्य, पक्षी अभ्यारण्य। तो कनक सागर आपके एक पक्षी अभ्यारण्य है, डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके अधीनस्थ बोर्ड द्वारा डिलीट करवा दिया गया था, question number twenty one. Next question, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजौरगढ़ के कलात्मक वैभव किस काल से संबंधित है? गुर्जर प्रतिहार, राठौड़, चौहान, गुहिल सिसोदिया। तो राजौरगढ़ के कलात्मक वैभव है वे किस काल से संबंधित है? राइट आंसर हो जाएगा गुर्जर प्रतिहार काल से संबंधित है। ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, चिड़ावा का गांधी किसे कहा गया है? घनश्याम बिड़ला, मास्टर प्यारेलाल गुप्ता, दामोदर दास राठी, सरदार हरलाल सिंह। तो चिड़ावा का गांधी किसे कहा गया है? चिड़ावा का गांधी मास्टर प्यारेलाल गुप्ता को कहा गया है। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुनारी सभ्यता के अवशेष राजस्थान के किस जिले से प्राप्त हुए? चूरू, झुंझुनू, सीकर, भीलवाड़ा। तो सुनारी सभ्यता के जो अवशेष हैं वो राजस्थान के झुंझुनू जिले से प्राप्त हुए हैं। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शेख हमीमुद्दीन नागौरी किस सूफी सिलसिले के थे? सुहरावर्दी, मगरिबी, चिश्ती, कादरी। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा शेख हमीमुद्दीन नागौरी चिश्ती सूफी सिलसिले के थे। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस स्वतंत्रता सेनानी की जेल की यातनाओं के परिणाम स्वरूप बरेली जेल में मृत्यु हो गई थी? जोरावर सिंह बारठ, केसरी सिंह बारठ, प्रताप सिंह बारठ, विजय सिंह पथिक। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से प्रताप सिंह बारठ की जेल की यातनाओं के परिणाम स्वरूप बरेली जेल में मृत्यु हो गई थी। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, खस का सर्वाधिक उत्पादन राजस्थान के किस बेल्ट से होता है? कोटा बूंदी झालावाड़, धौलपुर करौली अलवर, अजमेर भीलवाड़ा चित्तौड़गढ़, सवाई माधोपुर भरतपुर टोंक। तो खस का सर्वाधिक उत्पादन राजस्थान के किस बेल्ट से होता है? राइट आंसर हो जाएगा सवाई माधोपुर, भरतपुर और टोंक से होता है। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको त्रिवेणी संगम और नदियां दे रखी है, सही सुमिलित करके करेक्ट आंसर आपको बताना है। तो आप देख सकते हो सबसे पहले दे रखा बिगोद, तो बिगोद त्रिवेणी संगम के नदियों का है बनास, बेड़च और मेनार का। राजमहल आपके हो जाएगा बनास, डाई और खारी का। रामेश्वर घाट हो जाएगा बनास, चंबल और सिप। और बेणेश्वर आपका हो जाएगा शो माई जाखम। तो आपके इसमें करेक्ट आंसर भी पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा होगा। जब ऑप्शन में देखोगे पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, तो आपको ऑप्शन नंबर तीसरे में देखने को मिलेगा। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का कौन सा जिला सबसे कम अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है? बीकानेर, जैसलमेर, जोधपुर, गंगानगर। ऑप्शन में आपका बीकानेर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के संदर्भ में प्लग एंड प्ले सुविधा का तात्पर्य क्या है? आपके पास ऑप्शन है वंचित समुदाय के बच्चों में शिक्षा के प्रसार के लिए, विनिर्माण औद्योगिक इकाइयों की स्थापना के लिए, 18 वर्ष से कम उम्र की बालिकाओं की रक्षा के लिए, या सहकारी समितियों को बढ़ावा देने के लिए। तो राजस्थान के संदर्भ में आपके प्लग एंड प्ले सुविधा का तात्पर्य क्या है? प्लग एंड प्ले सुविधा का तात्पर्य विनिर्माण औद्योगिक इकाइयों की स्थापना के लिए, बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next question, structural equation modelling SEM किस स्थिति से संबंधित है? रेत के टीलों का निर्माण, पारिस्थितिकी में परिवर्तन, मिट्टी का कटाव या वन कटाव। तो सैम किस स्थिति से संबंधित है? करेक्ट आंसर हो जाएगा पारिस्थितिकी में परिवर्तन से संबंधित है, बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में औद्योगिक विकास हेतु जापानी जोन कहाँ विकसित किया गया? जयपुर, कोटा, अलवर, अजमेर। तो जापानी जोन कहाँ विकसित किया गया? जापानी जोन आपके अलवर में विकसित किया गया है। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में जैतून तेल शोधन संयंत्र स्थित कहाँ पे है? लूणकरणसर, सरदार शहर, मंडोर, देशनोक। तो राजस्थान में जैतून तेल शोधन संयंत्र कहाँ पे स्थित है? जैतून तेल शोधन संयंत्र आपके यह स्थित है लूणकरणसर में। ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान सरकार द्वारा राजस्थान वित्त निगम की स्थापना किस वर्ष की गई थी? उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ बहत्तर। तो राजस्थान वित्त निगम की स्थापना वर्ष आपके की गई थी 1955 में। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में पलाश के वन कौन से जिलों में पाए जाते हैं? अलवर, अजमेर, उदयपुर, राजसमंद, कोटा, बूंदी, बारां, सवाईमाधोपुर, नागौर, जालोर, भरतपुर, बारां, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, झालावाड़। तो राजस्थान में पलाश के वन हैं आपके पाए जाते हैं अलवर, अजमेर, उदयपुर, राजसमंद। ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा पुरातात्विक स्थल ताम्रवती नाम से जाना जाता था? कालीबंगा, बागोर, आहाड़, बैराठ। तो ताम्रवती नाम से जाना जाता है आहड़ सभ्यता। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के जतीन दास कहलाते हैं बालमुकुंद बिस्सा, प्रताप सिंह बारठ, नानाभाई खांट, जोरावर सिंह बारठ। तो राजस्थान के जतीन दास कहलाते हैं, करेक्ट आंसर हो जाएगा बाल मुकुंद बिस्सा। ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भीमलत जलप्रपात अवस्थित है मेनाल नदी पर, मांगली नदी पर, बेड़च नदी पर, चंबल नदी पर। तो भीमलत जलप्रपात आपके स्थित है मांगली नदी पर। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next question, state forest report 2021 के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाले तीन जिले कौन से हैं? उदयपुर अलवर प्रतापगढ़, उदयपुर बारह अलवर, उदयपुर बारह चित्तौड़गढ़, अलवर बारह प्रतापगढ़। तो स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2021 के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाले तीन जिले उदयपुर, अलवर और प्रतापगढ़ हैं। ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा बांध अवस्थित सुमिलित नहीं है? हेमावास पाली, बांकली बांसवाड़ा, पिचियाग जोधपुर, मेजा भीलवाड़ा। तो इसमें आपका बांकली बांसवाड़ा सुमिलित नहीं है, बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। आपको कमेंट बॉक्स में बताना कि बांकली बांध है वो कौन से जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जंतर वाद्य यंत्र किसके द्वारा बजाया जाता है? देवनारायण जी के भोपे, बाबू जी के भोपे, गरासिया जाति, भील जाति। तो जंतर वाद्य यंत्र हैं ये आपके देवनारायण जी के भोपों को द्वारा बजाया जाता है। ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एग्जाम में आपके राजस्थान जीके या जीके बोले तो 30 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इस तरह से आपको लास्ट के 10 सालों में जितने भी कंपटीशन पूछे गए क्वेश्चन करवाए जाते हैं, ताकि आपके 30 में से 20 से 22 तक question direct same to same exam में देखने को मिलेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, और कोई भी अपडेट जाने के लिए अगर अभी तक आपने हमारा Telegram Group ज्वाइन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। किस लोक कला के निर्माण का पुश्तैनी व्यवसाय केवल चित्तौड़गढ़ जिले के ग्राम बस्सी में ही देखा जाता है? फड़, सांझी, व्हील, कावड़। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा कावड़ लोक कला के निर्माण का पुश्तैनी व्यवसाय केवल चित्तौड़गढ़ जिले के ग्राम बस्सी में ही देखा जाता है। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विजय सिंह पथिक का वास्तविक नाम क्या था? भूप सिंह गुर्जर, भाग सिंह गुर्जर, बहादुर सिंह गुर्जर, बादल सिंह गुर्जर। तो विजय सिंह पथिक का वास्तविक नाम था भूप सिंह गुर्जर। ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कला और प्रमुख केंद्र में कौन सा सुमिलित नहीं है? थेवा कला सीकर, गलीचा निर्माण जयपुर, अजरक प्रिंट बाड़मेर, कठपुतली उदयपुर। तो इसमें आपका थेवा कला सीकर है सुमिलित नहीं है, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अलाउद्दीन खिलजी ने किस दुर्ग को जीतकर उसका नाम खैराबाद रखा है? सिवाना, जोधपुर, रणथंभौर, चित्तौड़। तो अलाउद्दीन खिलजी ने खैराबाद नाम रखा किस दुर्ग को जीतकर? सिवाना दुर्ग को जीतकर। ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिजोलिया अभिलेख का काल है सोलह सौ छिहत्तर, ग्यारह सौ सत्तर, नौ सौ तिरपन, बारह सौ तिहत्तर। तो बिजोलिया अभिलेख का जो काल है वो है ग्यारह सौ सत्तर ईस्वी। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मालदेव की किस रानी ने मंडोर के निकट बाबूजीरो तालाब का निर्माण करवाया था? हीरादे जाली, स्वरूपदे जाली, उमादे भटियानी, पार्वती शिशोदेनी। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा स्वरूपदे झाली ने, मालदेव की रानी स्वरूपदे झाली ने मंडोर के निकट बाबूजीरो तालाब का निर्माण करवाया। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मिलान सही नहीं है? रजब अली खान वीणावादक, आमिर खान सितारवादक, अलाजिलाई बाई मांड गायक, रविशंकर नड़वादक। तो इनमें आपका देखा जाए तो रविशंकर नड़वादक है, ये सुमिलित नहीं है। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में जोरवा गीत क्या है? एक विरह गीत, परिवार में गाया जाने वाला एक जन्मोत्सव गीत, वधु विदाई गीत, फसल रोपने के समय गाया जाने वाला गीत। तो जोरवा गीत आपके राजस्थान में एक विरह गीत है, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और आज का जो लास्ट क्वेश्चन है वो है आपके सामने स्क्रीन पर कि गुलालबाई और कृष्णा कुमारी किसके लिए प्रसिद्ध है? स्वांग लोकनाट्य, नौटंकी लोकनाट्य, गौरी लोकनाट्य, ख्याल लोकनाट्य। तो गुलालबाई और कृष्णा कुमारी आपके नौटंकी लोकनाट्य के लिए प्रसिद्ध हैं। बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये थी आज की क्लास संगणक भर्ती परीक्षा के लिए, जिसमें आपके अधीनस्थ बोर्ड द्वारा पूछे गए राजस्थान जीके के क्वेश्चन है। आज चर्चा की थी जूनियर इंस्ट्रक्टर पेपर दस नौ दो हज़ार बाईस को आयोजित हुआ था, उसमें पूछे गए राजस्थान जीके के क्वेश्चन। डेली आपको इसी तरह पेपर सॉल्यूशन करवाई जाती है मॉर्निंग में साढ़े दस बजे इसी यूट्यूब चैनल पर। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और कोई भी अपडेट जाने के लिए अगर अभी तक आपने हमारा Telegram Group ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, आप जाके ज्वाइन कर सकते हो।